Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे मिर्च के पकौड़े जो कि काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होते हैं और कितना बढ़िया बना है वो तो आप देख ही सकते हैं। काफ़ी अच्छा भी लगता है और ये वाला मिर्च तीखा नहीं होता बिल्कुल भी। ये खास करके पकौड़े बनाने के लिए होता है। इसका ज़्यादातर पकौड़े बनते हैं और काफ़ी टेस्टी लगता है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं और अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। तो सबसे पहले हम इसके लिए बेसन का घोल तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम बेसन लिया है। इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से क्रिस्पी बनता है। इसके जगह आप सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसके बिना भी आप बना सकते हैं। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा हल्दी पाउडर बिल्कुल चुटकी भर, आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स, आधी छोटी चम्मच अजवाइन और ये है कसूरी मेथी, थोड़ा सा हम क्रश करके इसमें डाल देंगे, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। इसके बाद थोड़ा सा इसमें जीरा पाउडर हम डालेंगे। इसके बाद एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। तो पहले हम ऐसे ही सारी चीज़ों को मिला देते हैं। इसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल करके इसका एक थिक सा बैटर तैयार करेंगे। इसका बैटर का काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है कि ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला होना चाहिए। तो इसलिए बहुत ज़्यादा पानी एक बार मत डालिए, थोड़ा थोड़ा करके डालते जाइए और इसको मिलाते जाइए। इससे क्या होता है, इसमें लम्स भी नहीं बनता है। इसमें टोटल आधा कप के लगभग पानी इसमें लगा है। इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि बैटर आपका कैसा बना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी मैं और डालूँगी और बस अब रेडी है। इसका थिकनेस देख लीजिए किस तरह का है। जैसे हम उठाएँगे तो ये थक्के सा गिरेगा। इस तरह का थिकनेस हमें चाहिए। तो यहाँ पर हमारा बैटर जो है रेडी है। तो इसको हम ढक करके रख देते हैं साइड में। और यहाँ पर मैंने मिर्च लिया है, ये 300 ग्राम मिर्च है, बड़ी वाली जो होती है ग्रीन।
इसमें हम कट लगा लेंगे बीच से इस तरीके से। और इसके अंदर जो बीज है वो चाहे तो आप निकाल सकते हैं, मैंने यहाँ पर नहीं निकाला है। आपके ऊपर डिपेंड है, आप चाहे तो इसको निकाल सकते हैं। मैं इसको रहने दूँगी इसी में। सारे मिर्च में हम इस तरीके से कट लगाएँगे, एक तरफ़ से जुड़ा रहना चाहिए और एक तरफ़ से हम इसमें कट लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे मिर्च में कट लगा लिया है। देखिए इस तरीके से लगा लेना है। तो यहाँ पर सारा मिर्च तैयार है कट करके। इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे, ये मैंने छः मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं उबले हुए। इसको हम ग्रेट कर लेंगे। इससे होता क्या है, वैसे आप इसको मैश भी कर सकते हैं, तो मैश करने में क्या होता है, थोड़ा बहुत टुकड़ा रह जाता है, इसीलिए मैंने यहाँ पर इसको ग्रेट कर लिया है। तो सारे आलू को हम यहाँ पर ग्रेट कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने रखा है गैस पर एक पैन। पैन को हम गर्म होने देंगे और फ्लेम फ्लेम को हमने लो टू मीडियम पे रखा है। पैन हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल और इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा। जीरा को हम चटकने देंगे और फ्लेम को हम एकदम लो कर देंगे। इसमें कुछ सूखे मसाले हमें डालना है। तो यहाँ पर एक चुटकी हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च और थोड़ा सा बिल्कुल गरम मसाला और आधी छोटी चम्मच नमक। बस इसको 10-15 सेकंड के लिए भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। और इसमें हम आलू डाल देंगे और बस इसको मिला देंगे और एक मिनट के लिए हम इसको भून लेंगे लो लो फ्लेम पे ही। जस्ट इसको मिक्स करना है और कुछ नहीं। और थोड़ा सा ऊपर से हम डाल देते हैं कसूरी मेथी। ये अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और बस हमने इसको मिला देना है और कुछ नहीं करना है। और अब हम कर देंगे गैस को ऑफ़ और इसको हम निकाल लेते हैं एक अलग प्लेट में। तो ये हमारा फिलिंग तैयार है मिर्च के लिए। तो यहाँ पर हम भरवा मिर्च बनाने वाले हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पर इसके लिए ये फिलिंग तैयार किया है। और सारे मिर्च में हम इसको भर लेंगे और काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें भरना है, इसमें आप कंजूसी बिल्कुल भी मत करना।
क्योंकि इसका पेट बिल्कुल भी खाली नहीं रहना चाहिए। अच्छे से इसके पेट को भर दीजिए और जो एक्स्ट्रा है उसको हटा दीजिए, एक्स्ट्रा नहीं रहना चाहिए। तो सारे मिर्च में हम ऐसे ही भर लेंगे। आप इसको हाथों से भी भर सकते हैं। मैं यहाँ पर चम्मच से इसलिए भर रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा गर्म है। मिर्च का पकौड़ा खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होता है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये मैंने 300 ग्राम मिर्च लिया था और सारा मिर्च में हमने भर लिया है और अब हम इसको बेसन में डालेंगे इस तरीके से। काफ़ी अच्छे से इसके ऊपर लेयर लगाना है, मतलब काफ़ी अच्छे से इसके ऊपर कोटिंग होना चाहिए इस तरीके से। आप घुमा घुमा करके देखिए। अगर ये बैटर जो है पतला होगा तो ये बिल्कुल भी इसके ऊपर नहीं पकड़ेगा, इसलिए थोड़ा थिकनेस आपको रखना पड़ेगा। थोड़ा गाढ़ा बैटर ही बनाना है। और यहाँ मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। तेल को हमने अच्छा गर्म कर लिया है पहले हाई फ्लेम पे, उसके बाद मैंने फ्लेम को लो टू मीडियम पे कर दिया है। और अब हम इसमें पकौड़ा डालेंगे। एकदम से हाई फ्लेम पे पकौड़ा नहीं डालना है, नहीं तो ये फटाफट से ऊपर से जल जाएगा। तो एक बार में जितना आ जाए चार पाँच हम डाल देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो ये पलटने में दिक्कत होगा बाद में, क्योंकि काफ़ी बड़ा बड़ा मिर्च है तो थोड़ा सा पलटने में भी प्रॉब्लम होता है। तो बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, एक बार में चार या पाँच काफ़ी है। और एक साइड से गोल्डन कलर इसमें जब तक आ जाए तब तक इसको तल लेना है और फिर पलट देना है। फ्लेम को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है, लो टू मीडियम के बीच में ही रखना है। इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं बढ़ाना है, नहीं तो मिर्च जो है अंदर से कच्चा रह जाएगा और ऊपर से जल जाएगा। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा सा कलर आ चुका है और पाँच से छः मिनट का टाइम लग गया है एक बार इसको तलने में। अच्छा गोल्डन कलर आने तक इसको तल लेना है। तो यहाँ पर ये रेडी है, तो इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए काफ़ी अच्छा सा चारों तरफ से इक्वल कलर आ गया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। देखिए इस तरह का कलर हमें चाहिए। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं तेल में से और बाकी का भी मिर्च हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। सेम तरीके से हम सारे मिर्च को यहाँ पर फ्राई कर लेते हैं।
और मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल में इसको फ्राई किया है। आप चाहे तो इसको सरसों तेल में भी या कोई और तेल भी, जो भी तेल आप खाते हैं उसमें आप इसको फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने दूसरा बैच भी डाल दिया है और ये भी लगभग रेडी है। तो ये लीजिए हमारा मिर्च का पकौड़ा यहाँ पर तैयार हो चुका है। काफ़ी बढ़िया बना है, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में और खाने में तो मत ही पूछिए, एक काफ़ी ज़्यादा मस्त लगता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार, आपको काफ़ी पसंद आएगा। और ये तीखा बिल्कुल नहीं होता है तो इसको बच्चे भी खा सकते हैं। और ये देखिए अंदर से भी ये पूरे अच्छे से मिर्च जो है पूरे अच्छे से पक चुका है। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।